दोस्तों वैसे तो हमारे पृथ्वी में पांच महासागर मौजूद हैं, जिनका नाम प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, दक्षिणी महासागर, आर्कटिक महासागर एवं हिंद महासागर है। दोस्तों आज हम जानेंगे दुनिया के दूसरे सबसे बड़े महासागर अटलांटिक महासागर के बारे में। ऐसा माना जाता है कि इसका नाम यूनानी देवता एटलस के नाम पर अटलांटिक महासागर पड़ा है, जिसे अंध महासागर के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम पूरी पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी का एक बहुत बड़ा भाग जल से घिरा हुआ है, जिसमें ना जाने कितनों ही नदियां, झीलें, तालाब एवं समुद्र सम्मिलित है। यदि हम नदियां, तालाब, झील इत्यादि को छोड़ दें तो पृथ्वी का कुल जलाशय आपस में जुड़ी हुई है, जिसे विश्व महासागर कहा जाता है। दोस्तों क्या आपको पता है हम इंसान धरती के केवल एक बटा तीन हिस्से में ही रहते हैं और बाकी का पूरा पृथ्वी जल से घिरा हुआ है, जिसमें केवल पानी ही पानी यानी कि महासागर है। पूरे सौरमंडल में हमारी पृथ्वी ही एक ऐसी ग्रह है जहां पर महासागर मौजूद है, जो पूरे पृथ्वी का लगभग सत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत भाग में फैला हुआ है। दोस्तों क्या आपको पता है दोस्तों हमारे पृथ्वी में पानी कितना है? इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पूरे विश्व के महासागर एवं सागरों का क्षेत्रफल लगभग तीन पॉइंट छह छह मिलियन वर्ग किलोमीटर है, जो कि मंगल ग्रह के क्षेत्रफल का दुगना और हमारे चांद का क्षेत्रफल का लगभग नौ गुना है। दोस्तों वैसे तो आप जानते ही होंगे हमारे पृथ्वी में पांच महासागर मौजूद है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, जिसमें से अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा एवं गहरा महासागर है। अटलांटिक महासागर जो पूरे पृथ्वी के पच्चीस परसेंट सरफेस में फैला हुआ है। यह महासागर जुरासिक पीरियड के दौरान ही निर्मित हुआ था और इसका आकार अंग्रेजी का एक अक्षर एट के तरह दिखाई देता है। पहले ये माना जाता था कि यह महासागर में बहुत सी दुर्घटनाएं होती हैं और यह महासागर लोगों के बीच भय पैदा करता है, जिस वजह से इस महासागर को सी ऑफ डार्कनेस यानी कि अंध महासागर के नाम से भी जाना जाता है। और यह महासागर प्रशांत महासागर के आधे हिस्से से थोड़ा सा ही ज्यादा है। इस महासागर में पांच महाद्वीप मौजूद हैं: Asia, Europe, Africa, North America और साउथ अमेरिका, और साथ ही एक सौ तैंतीस कंट्रीज और टेरिटरीज इस महासागर की सीमा को बनाती हैं। नॉर्थ में यह महासागर आर्कटिक महासागर से मिलता है, तो वहीं साउथ में अंटार्कटिका महासागर से मिलता है। अगर इसकी लंबाई की बात की जाए तो उत्तर में बेरिंग जलडमरू के मध्य से लेकर दक्षिण में कोस्टालैंड तक इसकी लंबाई बीस हजार चार सौ छियानवे किलोमीटर है। अगर गहराई की बात की जाए तो अटलांटिक महासागर का औसतन गहराई तीन हजार नौ सौ चौबीस मीटर है, वहीं इसकी अधिकतम गहराई आठ हजार चार सौ छियासी मीटर है।
वैसे तो इस महासागर में उन्नीस गर्त मौजूद हैं। अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा गर्त the Puerto Rica trench है, जो कि अटलांटिक महासागर के उत्तर में स्थित है, जिसकी गहराई नौ सौ बीस मीटर है और लंबाई आठ सौ किलोमीटर है, जो कि विश्व में प्रशांत महासागर में स्थित मारियाना ट्रेंच के बाद दुनिया का दूसरा सबसे गहरा गर्त है। अटलांटिक महासागर में दुनिया के सभी महासागरों की तुलना में सबसे अधिक मात्रा में मछलियां की प्रजाति पाई जाती है, जिनमें से डॉल्फिन से लेकर सी टर्टल्स तक बहुत सारे एनिमल यहाँ पाए जाते हैं, जैसे कि sea lion, humpback whale, starfish, catfish, penguin और ढेर सारे शार्क की स्पीसीज यहाँ पाई जाती है। यहाँ तक कि पूरी दुनिया में केवल प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर में पाई जाने वाली टारपोन मछली, जो बेहद ही खतरनाक होती है, जो केवल इन दोनों महासागर में ही पाई जाती है। दोस्तों आपको यह भी बताता चलूं, आइसलैंडर विश्व का एकमात्र ऐसा व्यक्ति है जिन्होंने अटलांटिक महासागर को क्रॉस कर नॉर्थ अमेरिका के जमीन में पहला बार कदम रखा था। दोस्तों इस महासागर में एक अंडर वाटर माउंटेन रेंज भी है, जो कि मिड अटलांटिक रिज के नाम से जाना जाता है। यह रिज एडिस माउंटेन रिज से दोगुना चौड़ा है और आइसलैंड से लगभग एक हजार मील दक्षिण तक फैली हुई है। अटलांटिक महासागर में बहुत सारे आइलैंड भी हैं, जिनमें से कुछ के नाम तो बहुत ही फेमस हैं, जिसने आपने जरूर सुना होगा, जैसे कि बहामास, कैनरा आइलैंड, एजोर्स और ग्रीनलैंड। दोस्तों आपको यह भी बताता चलूं, ग्रीनलैंड केवल अटलांटिक महासागर का ही नहीं बल्कि पूरे पृथ्वी का लार्जेस्ट आइलैंड है, जबकि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा आइलैंड पपुआ न्यू गिनी है, जो कि प्रशांत महासागर में स्थित है। दोस्तों इस महासागर का पानी इक्वेटर से नजदीक जाते जाते अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म हो जाता है, तो वहीं पोलर रेंज के निकट इसका टेम्परेचर माइनस दो डिग्री तक पहुंच जाता है। अटलांटिक महासागर में दो खास जलमार्ग स्पेन और मोरक्को है, जो कि जिब्राल्टर जल डमरू मध्य और तुर्की में बोस्फोरस है। दोस्तों अटलांटिक महासागर के कुछ बड़े सी पोर्ट में नीदरलैंड का रोटरडैम, जर्मनी का हैमबर्ग, यू एस ए का न्यूयॉर्क, अर्जेंटीना का ब्यूनस आयर्स और पनामा का कोलोन शामिल है। दोस्तों इस महासागर के किनारे कुछ बड़े शहर भी स्थित हैं, जैसे कि यू एस ए का मियामी, ब्राजील का साओ पोलो, साउथ अफ्रीका का केप टाउन, यू के का लंदन और आइसलैंड का रिक्जाविक शहर जैसे कुछ विख्यात शहर स्थित है। दोस्तों आपको यह भी बताता चलूं, इस महासागर को एक प्यासा महासागर भी कहा जाता है, क्योंकि इस महासागर में दुनिया के कुछ सबसे बड़े नदियां जैसे कि अमेज़न रिवर, मिसिसिपी, कांगो और नाइजर जैसे ही कुछ बड़ी नदियों को अपने अंदर समा लेती है, जिस वजह से इस महासागर को एक प्यासा महासागर भी कहा जाता है। साथ ही अटलांटिक महासागर में किसी अन्य महासागर की तुलना में सबसे ज्यादा ज्वार आती है, यानी कि इस महासागर में तकरीबन पचास फीट तक ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं।
दोस्तों आपके जानकारी के लिए यह भी बताता चलूं, पश्चिमी उत्तरी अटलांटिक महासागर में एक ऐसी जगह है जहां पर बड़े बड़े आइसबर्ग यानी कि बर्फ की विशाल चट्टानें हैं। दोस्तों पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बारह को दुनिया का सबसे बड़ा आलीशान जहाज आर एन एस टाइटैनिक इसी हिस्से में एक विशाल हिमखंड से टकराकर ढाई घंटे के बाद डूब गया था। वैसे ही अटलांटिक महासागर में एक ऐसी जगह है जिसका नाम बरमुंडा ट्रायंगल है या बरमुंडा त्रिभुज कहा जाता है और यह त्रिकोण उत्तरी पश्चिमी महासागर के क्षेत्र में स्थित है, जिसके रहस्यों से आज तक कोई पर्दा नहीं उठा पाया है। इस विशाल ट्रायंगल के एरिया के अंदर आते ही जल जहाज एवं हवाई जहाज ऑटोमेटिकली समुद्र में विलीन हो जाती है। ना जाने अभी तक कई सारे जहाजों को यह ट्रायंगल अपने अंदर निगल लिया है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये जानकारी भरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। Good bye, tata.